कोरोना में हार्ट को कैसे बचाए, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, क्योंकि कोरोना में दो ही तरह से मौत होती है, एक होती है लंग से और एक होती है हार्ट से। लंग से जो होती है उसमें न्यूमोनिया होती है और उसका इन्फ्लामेशन होता है, लंग्स चोक हो जाता है, ऑक्सीजन की ज़रूरत होता है। और हार्ट की जो मौत होती है वो दो तरह से हो सकती है, एक तो मायोकार्डाइटिस हो के हार्ट डैमेज हो जाए, हार्ट की पंपिंग कम हो जाए, और दूसरा कोई क्लॉट आ जाए और क्लॉट आने के बाद वो हार्ट के ट्यूब्स को बंद कर दे और सडनली डेथ हो जाए। थोड़े दिन पहले हमारे कोई बहुत खास रिपोर्टर का भी डेथ हुआ था, ऐसे ही एक मिनट में डेथ हो गई। इनफैक्ट कोरोना में जब डेथ होती है हार्ट से तो टाइम नहीं मिलता है। क्लॉट के वजह से भी कुछ ब्रेन में भी, ट्यूब में भी ब्लॉक हो सकता है, उसके वजह से पैरालिसिस वगैरह भी हो सकता है। बट क्लॉट ना हो कोरोना में, इसका बहुत इंपॉर्टेंट है कि कोरोना के वक्त जो इन्फ्लामेशन होती है, जो साइटोकाइंस रिलीज होती है, वो साइटोकाइंस जाके कुछ क्लॉटिंग केमिकल रिलीज करती है और उसको हम लोग मेज़र भी कर सकते हैं। एक जब कोरोना में काफ़ी इन्फ्लामेशन होता है तो हम लोग एक डी डाइमर करके एक इन्फ्लामेशन मार्कर चेक करते हैं और डी डाइमर यूजुअली होना चाहिए 200 से कम। अगर 500 या 600 से ज़्यादा आ जाए तो ये समझ जाइए आपका ब्लड क्लॉट करने का खतरा बहुत ज़्यादा हो गई है और उसमें उस वक्त हम लोग ब्लड पतला करने की दवाई काफ़ी डोज में दे देते हैं। तो ये बात आपको मालूम होना चाहिए कि कोरोना में क्लॉट हो उसके चांसेस हैं और उसमें इन्फ्लामेशन की वजह से होती है, कुछ मायोकार्डाइटिस होती है, तो ये सारी बातें आपको मालूम होना चाहिए। तो करना क्या चाहिए, करना क्या चाहिए? जो भी हार्ट के मरीज हैं वो तो ब्लाइंडली ब्लड पतला करने की दो दवाई, एक है एस्पिरिन और एक क्लोपिडोग्रेल, इन दोनों को मिला के लेते रहिए। जिनको हार्ट की बीमारी नहीं है पर डायबिटीज़ की बीमारी है, ब्लड प्रेशर की बीमारी है, मोटापा है, जो खाने में मीट वगैरह खा रहे हैं, स्मोक कर रहे हैं, ऐसे लोगों को अगर कोरोना हो गया तो उनको बहुत सिंसियर एडवाइस है कि ये दोनों टैबलेट आप चालू कर दें। इनफैक्ट मैं तो बोलता हूँ 40 साल या 35 साल के बाद जितने भी कोरोना मरीज हैं सबको ब्लड पतला करने की दवाई नेक्स्ट एक से दो महीने तक लेनी चाहिए। अगर बहुत माइल्ड केस है तो एक महीना, अगर मॉडरेट केस है या सीवियर केस है तो कम से कम दो महीने तक ब्लड पतला करने का। मैंने ऐसे देखा है लोगों को कोरोना से ठीक हो गए, एक महीने बाद सडनली हार्ट अटैक होके मारे गए। क्या हो गया ना, क्लॉट आ गई। तो क्लॉट आने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं, इसलिए आपको पहले से ही लेना चाहिए प्रिकॉशन। और हाँ, खाने में जो चेंज लाना है, अगर आपको डायबिटीज़ है, ब्लड प्रेशर है या हार्ट की बीमारी है तो खाने में चार चीज़ों का ध्यान रखिए। कोई नॉन वेज नहीं खा सकते आप, आ, उसमें कोलेस्ट्रॉल होता है, दूध में से सारा मलाई निकल जानी चाहिए।
कोई भी तेल की सामान कम से कम या बिना तेल के लेनी है, ये बात याद रखिए। बिना तेल के अगर आप खाना कैसे बनता है देखना चाहते हैं तो यूट्यूब में हमारे वीडियोज़ है, उससे आप देख सकते हैं। बिना तेल के खाना बनेगा और कैसे भी। और ड्राई फ्रूट्स, नट्स, मैंने देखा बहुत सारे लोग नट्स खाते हैं, नट्स फुल ऑफ फैट होता है और वो नट्स नहीं खा सकते, इसलिए नट्स में भी पाबंदी है। ये चार चीज़ ज़रूर करिए। हाँ, और कोरोना की वीकनेस के लिए हम आपको प्रोटीन देना चाहते हैं जिससे एंटीबॉडी तैयार हो, विटामिन सी देना चाहते हैं, उसके लिए आंवला या नींबू या संतरा लेने के लिए बोला गया है। और आपका हम ये भी चाहते हैं विटामिन डी थ्री भी चले, तो वो तो खाने पीने का जो जो हमने बोला वो तो करना ही पड़ेगा। दूध का सारा मलाई निकाल के उससे आप दही जमा के छाछ भी बना सकते हैं या छाछ ऐसे भी बना सकते हैं, वो भी एक फ़ायदे की चीज़ है। तो कोरोना में खाने पीने के साथ साथ आपको ब्लड पतला करने की दवाई लेनी है, और अगर बहुत सीरियस केस है जिसमें हार्ट की बीमारी पक्की है और कोरोना भी मॉडरेट टू सीवियर केस में है, तो फिर हम लोग उनको हेपरिन का इंजेक्शन भी देते हैं या एसिट्रोम करके एक गोली देते हैं। पर याद रखिए, एसिट्रोम कभी भी लिया जाए तो उसके संग ब्लड कितना पतला हुआ उसका भी मेज़रमेंट करना पड़ेगा। ब्लड पतला करने का एक मेज़रमेंट होता है आईएनआर, उसको आपको चेक करते रहना पड़ेगा। आईएनआर दो से ढाई के बीच में रखना है, उससे ज़्यादा पतला हो जाए तो ब्लीडिंग रुकना मुश्किल हो जाएगा, उससे ज़्यादा कम पतला हो तो फ़ायदा नहीं है। तो हार्ट के पेशेंट अगर मॉडरेट टू सीवियर केस है तो डॉक्टर का सलाह लेके, कार्डियोलॉजिस्ट की सलाह लेकर एसिट्रोम ऐड कर लीजिए अपने खाने में। तो एनीवे आज के लिए यहीं पे ऑफ करते हैं। इस वीडियो को आप ज़रूर शेयर कीजिए, कोई भी हार्ट का पेशेंट हो जिसको कोरोना हुआ हुआ है, कोई को डायबिटीज़ ब्लड प्रेशर की बीमारी है वो उनको कोरोना हुआ हुआ है, कोई स्मोकर है या वजन ज़्यादा है उनको कोरोना हुआ हुआ है, या कोई यंग ग्रुप जिनको आजकल क्लॉट बहुत ज़्यादा होता है उनको ये बात मालूम होनी चाहिए। तो ये वीडियो को आप ज़रूर शेयर कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, हमारे वीडियो को लाइक कीजिए। Thank you so much. मिलते हैं आपसे दूसरे वीडियो के साथ।